Hi guys, आज मैं शेयर करने वाली हूँ ऐसे पांच तरह के दुपट्टों के बारे में जो आपकी वार्डरोब पे ज़रूर होने चाहिए और होते हैं तो फिर आपकी लाइफ बहुत ही इजी हो जाएगी। तो वीडियो बहुत ही यूज़फुल रहने वाला है, वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। ऑल्सो मैं वीडियो के एंड पे कुछ टिप्स शेयर करने वाली हूँ, वो भी बहुत यूज़फुल रहेगा। तो वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जिस दुपट्टे की बात करेंगे वो है ऑर्गेन्जा दुपट्टा। ऑर्गेन्जा दुपट्टा बहुत ही स्टाइलिश लगता है और आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है। इसे आप प्लेन सिंपल सी कुर्ती कैजुअल लुक से लेके पार्टी वेयर तक कन्वर्ट कर सकते हैं। आप इसे गाउन में कैरी कर सकते हैं, आप इसे प्लेन सिंपल कुर्ती प्लाजो पे कैरी कर सकते हैं। ये बहुत ही स्टाइलिश लगती है। इवन आप इसको लहंगे के साथ भी अगर स्टाइल करेंगे तो ये बहुत ही प्यारा लुक देता है। तो ये एक ऐसा दुपट्टा है जो आपकी वार्डरोब पे ज़रूर होना चाहिए because ये ट्रेंड में भी है और बहुत ज़्यादा स्टाइलिश भी दिखता है। सो नेक्स्ट दुपट्टे की बात करें तो वह बंधेज दुपट्टा। बंधेज दुपट्टा बहुत ही हैवी लुक देते हैं। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है, इमीडिएटली आपको किसी पार्टी में जाना है और आप कुछ हैवी नहीं पहन के जाना चाहते हैं, आपको लग रहा है कि आप बहुत ही कंफर्टेबल पहने और किसी से कम भी आपको नहीं दिखना है, तो आप बंधेज दुपट्टा ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। ये आपके पूरे लुक को काफ़ी हैवी लुक दे देते हैं और बहुत ही सिंपल भी रखेंगे, आप अनकंफर्टेबल बिल्कुल नहीं होंगे। तो ये एक दुपट्टा है जो आपकी वार्डरोब पे ज़रूर होना चाहिए। ऑल्सो बंधेज दुपट्टे इतने ज़्यादा ट्रेडिशनल लगते हैं कि आप इन्हें साड़ी पे भी वन साइड पल्लू और वन साइड दुपट्टा प्लेट करके अगर डाल देंगे तो ये उसमें भी बहुत सुंदर लगते हैं। इन्हें आप तरह तरह के लहंगे के साथ भी डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल से कैरी कर सकते हैं, उसमें ये बहुत सुंदर लगते हैं। किसी भी प्लेन सी कुर्ती में ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। सो ये भी एक ऐसा दुपट्टा है जो कई तरीके से कई आउटफिट में बहुत ही अच्छे से जाता है। तो ये एक ऐसा दुपट्टा है कि ये भी आपके वार्डरोब पे ज़रूर होना चाहिए। नेक्स्ट दुपट्टे की बात करें तो वो है बनारसी दुपट्टा। बनारसी दुपट्टा अपने में एक शाही लुक देता है। ये भी एक ऐसा दुपट्टा है जिसे आप लहंगे, sari, gown dresses, plain kurtis के साथ कैरी कर सकते हैं, उतने ही वर्सेटाइल तरीके से जितने कि पिछले दुपट्टों की हम बात कर रहे थे। सो ये भी एक ऐसा दुपट्टा है जिसे आप कई तरीके से स्टाइल कर सकते हैं। तो ये एक ऐसा दुपट्टा है, ये भी आपके वार्डरोब पे ज़रूर होना चाहिए। नेक्स्ट दुपट्टे की बात करें तो वो है नेट का दुपट्टा। नेट का दुपट्टा आपके वार्डरोब पे ज़रूर होना चाहिए। ये बहुत ही सुंदर लगता है और मेरा तो फेवरेट है, बहुत ही अच्छा लगता है। ये सीयर दुपट्टा होता है तो बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश और क्लासी लगता है। तो ये एक दुपट्टा तो ज़रूर होना चाहिए। और ऑल्सो ये भी उतना ही वर्सेटाइल दुपट्टा है कि आपको ऑलमोस्ट हर ड्रेस के साथ इसको भी आप कैरी कर सकते हैं बहुत ही स्टाइलिश वे पे।
तो ये एक दुपट्टा भी आपके पास ज़रूर होना चाहिए। नेक्स्ट दुपट्टे की बात करें तो वो है फुलकारी दुपट्टा। फुलकारी दुपट्टे की ख़ास बात ये है कि ये बहुत ही लाइट फैब्रिक में बना होता है, लाइक शिफॉन या जॉर्जेट, और ये दिखने में बहुत हैवी लुक देता है। तो जो भी लोग ऐसे हैं जो जिन्हें बनारसी दुपट्टा या बंधेज दुपट्टा बहुत ही ज़्यादा हैवी लगता है, उनके लिए ये फुलकारी दुपट्टा बेस्ट ऑप्शन, बिकॉज़ ये दिखते तो हैवी हैं बट ये होते बहुत ही लाइट फैब्रिक में हैं। तो जिन लोगों को ऐसा हैवी फैब्रिक नहीं पसंद है वो फुलकारी दुपट्टे के साथ ज़रूर जा सकते हैं। तो ये भी एक ऐसा दुपट्टा है जो आपकी वार्डरोब पे ज़रूर होना चाहिए। सो गाइज़ ये थे वो पांच दुपट्टे जिन्हें आप ऑलमोस्ट हर टाइप की ट्रेडिशनल ड्रेस के साथ वेयर कर सकते हैं। सो गाइज़ अब बात कर लेते हैं कुछ टिप्स के बारे में। सो टिप नंबर वन ये है कि जो फुलकारी दुपट्टे हैं, बनारसी दुपट्टा है और बंधेज दुपट्टा है, ये तीनों ऑलमोस्ट सेम लुक देते हैं, सेम हैवी लुक क्रिएट करते हैं। तो अगर आपके पास इन तीनों में से कोई भी दुपट्टा नहीं है तो आप बनारसी दुपट्टे के साथ जा सकते हैं। आपको तीनों दुपट्टे ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है और अगर आपके पास इन तीनों में से कोई भी एक है तो आपको बाकी दो ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। मेरे कहने का ये मतलब है कि इन तीनों दुपट्टों का काम एक ही दुपट्टा कर सकता है, वो है बनारसी दुपट्टा, या फिर आप बंधेज दुपट्टे को भी वो प्रेफरेंस दे सकते हैं या फुलकारी दुपट्टे को। नेक्स्ट टिप की बात करूँ तो वो है कलर। आपको सारे दुपट्टों में ऐसे कलर को चूज़ करना है जो ऑलमोस्ट हर टाइप ऑफ कलर के साथ मिक्स एंड मैच करके या कंट्रास्ट या बैलेंस लुक क्रिएट करें। तो कलर का आप बहुत ध्यान दीजिएगा। बनारसी दुपट्टे की बात करूँ तो उसमें पिंक, ऑरेंज और रेड इतने कॉमन कलर हैं ये कि ऑलमोस्ट हर कलर के साथ ही बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो आप जब भी बनारसी दुपट्टा लें तो ये प्रेफर कीजिए कि आप इन तीनों में से ही कोई एक कलर पिक करें, वो कलर बहुत ही ज़्यादा वर्सेटाइल होते हैं। नेट की दुपट्टे की बात करें तो आपको वाइट या क्रीम, मेरे कहने का ये मतलब है कि आप ऐसा कलर चूज़ करें जो ऑलमोस्ट हर टाइप ऑफ कलर के साथ कॉम्प्लीमेंट दे। सो गाइज़ ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप आपको अच्छा लगा हो। सो मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।